हेलो दोस्तों, आप सभी का फिर से एक बार बहुत बहुत welcome है आपके अपने ही चैनल target win fantasy पर। तो दोस्तों इस बार आप देख रहे हैं KCC T20 elite championship league का जो यहाँ पर थर्टी नाइन्थ मैच खेला जाने वाला है। दोस्तों ALH versus FUT, Al Hajrah versus Future Stars, ये दो टीम्स के बीच जो मैच खेला जाएगा उसके प्रीव्यू स्टार्स analysis के बारे में हम डिस्कस करेंगे डिटेल में। साथ में दोस्तों आपको बताएंगे प्रोबेबल playing xi क्या रहेगा, साथ में दोस्तों कौन कौन से प्लेयर आपके लिए बेस्ट चॉइस रहने वाले इस मैच पर और आपके लिए स्मॉल लीग के बेस्ट टीम कौन सा रहेगा, उसके अकॉर्डिंग एक डेमो टीम हम यहाँ पर आपको बनाते हुए दिखाने वाले हैं। तो चलिए दोस्तों यहाँ पर आप वीडियो को एंड तक पूरा देखिए, एक भी पार्ट स्किप मत कीजिए। अगर आप यहाँ पर स्किप कर दो तो आप यहाँ पर बहुत कुछ आप मिस कर सकते हो। मतलब क्या कि दोस्तों देखिए एक एक पॉइंट आपको डिटेल में समझाऊंगा, साथ में दोस्तों एक एक प्लेयर के बारे में आपको समझाने वाला हूँ, तो इसलिए दोस्तों आपको वीडियो पूरा देखना है। तो साथ ही साथ दोस्तों देखिए अगर आप आपने अभी तक हमारे ऑफिशियल telegram channel नहीं ज्वाइन किए हो तो दोस्तों आप अभी ज्वाइन कर लो, डिस्क्रिप्शन पर लिंक है, वहाँ पर लिंक पे क्लिक कीजिए और हमारे telegram channel को ज्वाइन कर लीजिए। साथ में देखिए अगर आप सर्च करना चाहोगे तो target win fantasy लिख के सर्च करके भी ज्वाइन कर सकते हो। लेकिन दोस्तों वहाँ पर एक दिक्कत है कि क्या हो रहा है, अभी बहुत सारे फेक चैनल्स बन चुके हैं दोस्तों, जैसे कि आठ के दस के प्लस दस के वाला बहुत सारे फेक चैनल्स बन चुके हैं। तो इसलिए आपको ओरिजिनल हमारे जो ऑफिशियल चैनल है वो ज्वाइन करने के लिए सबसे आसान तरीका है और सबसे सेफेस्ट तरीका है क्या कि आप डिस्क्रिप्शन पर चले जाइए, वहाँ पर लिंक के ऊपर क्लिक कीजिए और हमारे telegram channel को ज्वाइन कर लीजिए। तो ऐसे करके दोस्तों आप आसानी के साथ हमारे ओरिजिनल ऑफिशियल चैनल को ज्वाइन कर सकते हो। तो इस देर किस बात की फाइनल टीम्स के लिए और इस मैच पर विनिंग टीम पाने के लिए आप अभी के अभी हमारे telegram channel को ज्वाइन कर लीजिए। आप दोस्तों मैच की बात करेंगे, देखिए हमारे इंडियन टाइम के अनुसार ये मैच होगी आज शाम को साढ़े सात बजे। तो आज इस लीग का तीन मैचेस है, तो तीन में आ, पहला मैच तो हमने आपको वीडियो दे दिया है जो शाम को चार बजे है, और ये वाला रहेगा दूसरा मैच साढ़े सात बजे, और दूसरा आ, तीसरा जो मैच रहेगा वो रहेगा रात को ग्यारह बजे। तो उसके हमने अलग वीडियो बनाऊंगा। तो दोस्तों यहाँ पर देखिए, तो यहाँ पर मैच कैसा रहेगा, सबसे पहले आपको यहाँ पर पिच रिपोर्ट या फिर ग्राउंड स्टेट्स के बारे में बताऊंगा, वेदर कंडीशन कैसा रहेगा उसके बारे में बताऊंगा। दोस्तों यहाँ पर देखिए पिच हमेशा की तरह यहाँ पर आपको बैटिंग फ्रेंडली पिच ही देखने को मिलेगी। जैसे कि एवरेज स्कोर यहाँ पर देखिए 160 प्लस, मतलब बहुत ज़्यादा रन यहाँ पर बनते हैं आसानी के साथ। आप मान लीजिए कि पहले इनिंग्स पर कुछ अच्छे बैटर्स वाले टीम यहाँ पर बैटिंग करे तो वहाँ पर 200 प्लस रन भी आसानी के साथ बन जाएंगे और वो डिफेंड भी हो जाएगा। तो ऐसे भी दोस्तों ज़्यादातर होता है कि ज़्यादा स्कोर बन गए अगर तो वो डिफेंड हो जाता है। चेस यहाँ पर उतना ज़्यादा फ्रेंडली आप कह नहीं सकते, एक तो रहता है प्रेशर, अगर 200 प्लस रन आ गए तो वहाँ पर प्रेशर वैसे ही बन जाते हैं। तो इसलिए दोस्तों यहाँ पर आपको जो टीम पहले बैटिंग करेगी उसके थोड़ा सा फेवर में आपको जाना पड़ेगा। दोस्तों देखिए अगर विनिंग चांसेस की बात करें आप तो future star sixty percent winning chances, A L H forty percent chances, क्योंकि देखिए दोस्तों थोड़ा सा जो है फ्यूचर स्टार की टीम अच्छा रहेगा इस मैच पर रिसेंट परफॉर्मेंस के हिसाब से। दोस्तों यहाँ पर देखिए सेमी वेन्यू है, सुलाबिया क्रिकेट ग्राउंड कुवैत में आप सभी लोग जानते होंगे, एक ही वेन्यू पर सारे मैचेस होंगे। तो दोस्तों पिच रिपोर्ट तो हमने आपको बता दिया, अभी आपको थोड़ा सा प्रैक्टिकल नॉलेज के लिए कुछ फोटोज़ दिखाऊंगा, वहाँ पर आपको और अच्छी तरीके से समझ आ जाए कि यहाँ पर पिच किस तरह से बिहेव करने वाले हैं। तो यहाँ पे देखिए दोस्तों पिच, जैसे कि यहाँ पर पिच और ग्राउंड दोनों ही सेम सेम कलर का लग रहा है, मतलब क्या है कि पिच के ऊपर बहुत ज़्यादा घास है, तो इसका मतलब क्या है कि बल्ले पे गेंद अच्छी तरीके से आते हैं और रन्स अच्छे खासे बन जाते हैं। बैटिंग के लिए बहुत ही सूटेबल पिच ये रहने वाला है इस मैच पर। तो दोस्तों दूसरे पिच, दूसरे पिक्चर में आप यहाँ पर देखिए ये एक ड्रोन व्यू का फोटो है। तो इसका मतलब क्या कि देखिए सेंटर से लेके स्ट्रेट और स्क्वायर बाउंड्रीज का यहाँ पर लेंथ कितना रहेगा वो आपको क्लियरली समझ आ जाएगा। पैंसठ से लेकर सत्तर मीटर के आसपास यहाँ पर स्ट्रेट और स्क्वायर बोथ बाउंड्रीज यहाँ पर रहने वाले हैं। तो दोस्तों ये गई यहाँ पर आ, दूसरा पिक, आपको यहाँ पर तीसरा पिक दिखाऊंगा, वहाँ पर आपको पिच पूरी तरीके से समझ आ जाएगा। यहाँ पर देखिए दोस्तों सेंटर के ऊपर एक पिच है, बाकी दोनों साइड में दो पिच रहेगा। तो जहीं से भी आप देख लीजिए बाउंड्रीज बिल्कुल सेम ही रहेगा, क्योंकि दोस्तों यहाँ पर दोनों एंड से बॉलिंग होते हैं, तो इसलिए आपको यहाँ पर किसी तरह से भी बॉलिंग करे या फिर बैटिंग करे कोई भी प्रॉब्लम नहीं आने वाले। अगर थोड़ा बहुत इधर उधर हुए, मतलब क्या है कि साइड वाले पिच है दोनों और सेंटर वाले एक पिच है, तो अगर साइड वाले पिच पर मैच हुए तो एक साइड थोड़ा सा बड़ा हो सकता है और एक साइड थोड़ा सा छोटा हो सकता है, तो ये उतना ज़्यादा कोई मैटर नहीं करेगा क्योंकि दोस्तों दोनों एंड से बॉलिंग कराता है। तो दोस्तों ये गई पिच की फ़ोटोज़। अभी चलते हैं यहाँ पर टीम के ऊपर। तो देखिए दोस्तों आप आपको बताएंगे कि लास्ट मैच परफॉर्मेंस कैसा रहा, मतलब लास्ट मैच पर कौन कौन से प्लेयर बेहतरीन परफॉर्मेंस की थी और इस मैच पर कौन कौन से प्लेयर हमारी टीम पर रहेगा वो आपको बाद में बताऊंगा। तो सबसे पहले दोस्तों ALH की तरफ से हम बात करेंगे। दोस्तों आपको बता दे रहा हूँ कि लास्ट मैच जो ALH की टीम खेली थी वहाँ पर 230 रन बनाई थी दोस्तों, 230 मतलब आप समझिए 160 से लेकर 70 का तो एवरेज स्कोर है, लेकिन एक ही इनिंग्स पर स्कोर बन गए 230। और दूसरे वाला जो टीम था, अपोजिशन जो टीम था, उन्होंने 210 तक चले गए, मतलब एक ही मैच पर 440 रन बने एक पिच के ऊपर। इस यही सेम पिच था, मतलब किसी भी पिच पर आप मान लीजिए कि यहाँ पर ऐसे ही रन बनने वाले हैं, तो यहाँ पर हर एक पिच बैटिंग फ्रेंडली पिच रहेगा। दोस्तों ALH की तरफ से जो टॉप चार बल्लेबाज थे उन्होंने ही रन किए, उनमें से देखिए नवाफ दादरकर सबसे पहले आपको यहाँ पर मिल जाएगा, सत्तावन रन किए थे। उसके बाद दोस्तों अहसन उल हक, इन्होंने की थी छप्पन रन। उसके साथ दोस्तों मोहम्मद असलम जो कि ऑलराउंडर सेक्शन पर है, उन्होंने की थी छियासठ रन, हमेशा के लिए अच्छे करते हैं बैटिंग में। और यहाँ पर फैजान अशरफ, इन्होंने की थी बीस रन। तो दोस्तों ये चार टीम का बेस्ट बैटर थे लास्ट मैच पर जब टीम ने 230 रन की थी। और दोस्तों विकेट्स की थोड़ा सा बात कर लेते हैं। फैजान अशरफ फिर से यहाँ पर इनकी जो बहुत बहुत बेहतरीन परफॉर्मेंस है वो दिखाया था, दो विकेट निकाले थे बीस रन के साथ। साथ में दोस्तों देखिए मोहम्मद अंसार अहमद मिर्ज़ा, दोनों ने देखिए मोहम्मद अंसार और अहमद मिर्जा, यहाँ पर देखिए मोहम्मद अंसार एक विकेट निकाले थे, रुबेल हसन एक विकेट निकाले थे और अहमद मिर्ज़ा यहाँ पर आपको दिखाऊंगा, शायद यहाँ पर ऑलराउंडर सेक्शन पर आपको मिलेगी। देखिए दोस्तों आ, इन तीनों ने मिलकर तीन विकेट निकाले थे। अहमद मिर्ज़ा शायद दोस्तों यहाँ पर एक विकेट नहीं निकाला, मतलब टोटल पाँच विकेट गिरे थे। वहाँ पर अहमद मिर्ज़ा और मोहम्मद अंसार ने दो विकेट, एक एक करके दो विकेट, और उसी के साथ दोस्तों यहाँ पर मोहम्मद अंसार की बात कर लिया, रुबेल हसन ने एक विकेट निकाले थे। तो ऐसे कुछ एक विकेट एक विकेट करके ही निकाला। दोस्तों अहमद मिर्ज़ा यहाँ पर कहीं नज़र नहीं आ रहा है। यहाँ पर आप देखिए मिर्ज़ा अहमद शायद यहाँ पर रहेगा, मिर्ज़ा अहमद दोस्तों यहाँ पर देखिए एम अहमद आपको मिलेगी, यहाँ पर देखिए ये एक विकेट निकाले थे। तो दोस्तों यहाँ पर ये तीन प्लेयर्स जो कि एक विकेट एक विकेट करके निकाला, तो ये भी ठीक ठाक चॉइस रहेगा आपके लिए। और दोस्तों अभी हम दूसरे टीम के बारे में बात करेंगे, ये तो गई ALH की तरफ से। अभी हम आपको दिखाएंगे FUT मतलब फ्यूचर स्टार्स की यहाँ पर कैसे परफॉर्मेंस थी। उन्होंने भी लास्ट मैच जीत कर आ रहा है, लेकिन चेस करके जीता। दूसरी टीम जो है डेढ़ सौ प्लस रन किए थे और उनको चेस कर लिया था नौ विकेट्स हाथ में रखकर, तो बहुत ही अच्छे परफॉर्मेंस थे। तो इसलिए दोनों ही टीम के पास भरपूर के एक्सपीरियंस रहेगा, मतलब कॉन्फिडेंस रहेगा। तो इसलिए ये मैच आपके लिए बहुत ही अच्छे तरीके से आपको मिलने को देखेंगे। तो दोस्तों यहाँ पर फ्यूचर स्टार्स की तरफ से देखिए बासिर खान, नवीन जैकब और बिलाल खान तीनों ने ही बैटिंग की, नौ विकेट से मैच जीते। बासिर खान दोस्तों देखिए बैटिंग सिस्टम पर यहाँ पर देखिए सबसे पहले आपको बताऊंगा, यहाँ पर देखिए बिलाल ताहिर इन्होंने की अट्ठावन रन लास्ट मैच पर वन डाउन आए थे। उसके साथ दोस्तों और जो है यहाँ पर ऑलराउंडर सेक्शन पर शायद आपको मिलेगी वसीर खान, यहाँ पर बसरत अली नहीं दोस्तों बसीर खान, यहाँ पर देखिए ये जो बसीर खान है इन्होंने की थी लास्ट मैच पर उनतालीस रन। और नवीन जैकब दोस्तों नवीन जैकब आपको मिल जाएगी बैटिंग सेशन पर, नवीन जैकब इन्होंने की थी अट्ठावन रन, अट्ठावन रन नहीं थे दोस्तों सैंतालीस रन किए थे लास्ट मैच पर, सॉरी। तो इन्होंने सैंतालीस रन किए थे दोस्तों। ये तीनों ही बैटिंग करें और मैच को जीता दिया था। और बॉलिंग सेक्शन की बात करें दोस्तों दूसरी टीम का तो दस विकेट ही निकल गए थे। बसरत अली जो कि ऑलराउंडर है बहुत ही बेहतरीन तरीके से परफॉर्मेंस की थी लास्ट मैच में, चार विकेट निकाले। उसके साथ दोस्तों दो विकेट निकाले थे आमिन इजाज ने। आमिन इजाज अच्छा चॉइस आपके लिए हो सकता है, जो ऑलराउंडर दो विकेट निकाले थे। बाकी यहाँ पर देखिए उतना ज़्यादा अच्छा परफॉर्मेंस किसी का भी नहीं रहा। तो दोस्तों अब हम यहाँ पर आपको बताएंगे कौन कौन से प्लेयर आपके लिए स्मॉल लीग की टीम पर रहने वाला है, मतलब जिनको आपकी टीम पर पिक करना चाहिए। तो विकेट कीपिंग ऑप्शन पर मोहम्मद खान रहेगा सबसे सेफ पिक। ए शशि को आप ट्राई कर सकते हो, उतना अच्छा चॉइस नहीं रहेगा मेरे हिसाब से। एम सादिक को भी आप ड्रॉप कर सकते हो। बैटिंग सेक्शन की बात करें दोस्तों बिलाल ताहिर, दादरकर जो कि टॉप चॉइसेस है, अहसन उल हक रहेगा। फिलहाल नवीन जैकब हमने पिक करेंगे इनको, क्योंकि देखिए ओपनिंग पर आएंगे ओपनिंग पर आने का चांसेस थोड़ा सा कम है, लेकिन दोस्तों अब्दुल जब्बर भी आ सकते हैं इस मैच पर। अगर ये नहीं आए, अब्दुल जब्बर नहीं आए तो नवीन जैकब यहाँ पर ओपनिंग कर सकते हैं। अभी चलेंगे दोस्तों ऑलराउंडर सेक्शन पर। देखिए यहाँ पर आमीन इजाज रहने वाले हमारा टीम पर, मोहम्मद असलम, बसरत अली, दोस्तों फौजन अशरफ को हमने पिक करना चाहेंगे, लेकिन दोस्तों यहाँ पर चार बैटर्स को हमने पिक कर लिया, इसलिए हमने यहाँ पर फौजन अशरफ को पिक नहीं कर पाया। अगर हमने एक बैटर्स को और कम कर दे तो यहाँ पर फौजन अशरफ को ले सकते हैं। बॉलिंग की बात करें दोस्तों, यहाँ पर रहने वाले हैं मिर्ज़ा अहमद, मोहम्मद अंसार, उसके दोस्तों आई इरफानुल्लाह सुल्तान जाई। कैप्टन वाइस कैप्टन चॉइस के बारे में बात करें दोस्तों, बिलाल ताहिर सबसे बढ़िया सा कैप्टन की चॉइस और मोहम्मद असलम वाइस कैप्टन रहने वाला है। यहाँ पर आप रोटेशन भी कर सकते हो, मोहम्मद असलम सेफेस्ट कैप्टन चॉइस रहेगा, उसके साथ वाइस कैप्टन की चॉइस पर बिलाल ताहिर भी आपके लिए अच्छा रहेगा, नौफ तदरकर भी अच्छा रहेगा, लेकिन हमने फिलहाल बिलाल ताहिर को कैप्टन बनाया और मोहम्मद असलम को वाइस कैप्टन बनाया। अगर इस टीम से कोई चेंजेस होगा तो आपको टेलीग्राम पर पता लग जाएगा। अभी इस टीम को सेव करके आपको प्रीव्यू दिखाऊंगा, प्रीव्यू में थोड़ा सा GL के बारे में डिस्कस करेंगे दोस्तों। मोहम्मद खान रहेगा विकेट कीपरिंग सेक्शन पर, बैटिंग चॉइस पर देखिए बिलाल ताहिर, आसन उलक, नवाफ तदरकर, नवीन जैकब। ऑलराउंडर्स की बात करें मोहम्मद असलम, अमीन इजाज, बसरत अली। और बॉलिंग सेक्शन पर दोस्तों देखिए मोहम्मद अंसार, मिर्जा अहमद, इरफान सुल्तान जाई। कैप्टन वाइस कैप्टन देखिए दोस्तों बिलाल ताहिर, मोहम्मद इस्लाम, असलम। और ग्रैंड लीग की बात करें दोस्तों हसन उल हक रहेगा नवाफ तदरकर के साथ, नवीन जैकब, मोहम्मद खान, अमीन इजाज और मोहम्मद अंसार, ये छः प्लेयर्स आपके लिए ग्रैंड लीग पर बहुत ही बढ़िया कैप्टनसी वाइस कैप्टन चॉइस इस मैच पर रहने वाले हैं। तो दोस्तों फिलहाल ये रहेगा आपके लिए स्मॉल लीग का डेमो टीम। फाइनल टीम आपको मिलेगी हमारे ऑफिशियल telegram channel पर, तो आप अभी जाकर डिस्क्रिप्शन में लिंक है, लिंक के ऊपर क्लिक करके हमारे telegram channel को ज्वाइन कर लीजिए। वीडियो अगर आपको अच्छा लगे तो लाइक शेयर जरूर करना, सब दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब कर देना और सब्सक्राइब करते वक्त यहाँ पर बेल आइकन को भी दबा देना ताकि आने वाले सारे वीडियोस आप तक पहले मिल जाए। और दोस्तों अच्छा सा टीम बनाइए, अच्छा सा विनिंग कीजिए। Thank you so much, all the best, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पर।